गुलबरगा हेडलाइन CEO वसीम शेक का जनमदिन वार्ड नमबर 27 के कॉर्पोरेटर साजित कल्यानी की ओफिस पर सेलिब्रेट किया गया है तेरा गस को वसीम शेक का जनमदिन था और साजित कल्यानी अलमदार जैदी के अलावा एहमद एजास साइद कल्यानी शेक जुनेद बबलू तब्रेस एहमद और महले की छोटे मासूम बच्चों के साथ मिलकर वसीम शेक का जनमदिन सेलिब्रेट किया गया है इस मौखे पर कॉर्पोरेटर साजित कल्यानी और कॉर्पोरेटर अलमदार जैदी ने वसीम शेक को जनमदिन की बबलू पेश कर कहा वसीम शेक हमेशा बेबागी से सच्चाई गुलबरगा हेडलाइन से जरी अवाम तक पहुंचाते हैं साजित कल्यानी और अलमदार जैदी ने मस्जीद वसीम शेक के कारणामों को सरहते हुए जनमदिन की मुबारक बाप पेश कर लंबी उमर और काम्याबी की दुआएं की है आज हमारे दोस्त वसीम मेरे तास भाई का जनमदिन के मौखे पर आज हमारे ओफिस में सेलेबरेशन किया गया चोड़े-छोड़े मासुम बच्चे भी थे ताइम विजूर्व में थे अध्युक्त भाई करें वर्स्मरा जनम रहे तास भाई बच्चन भाई कर दोस्ते कर दोस्ता अध्यूर्व में अध्यूर्ण फचके के दोच भाई है कई रीडर्स का अट्यूविड यह हैं जो नहीं होने काम अंजाम देते हैं वसिम बैए मैं वसिम बैए को दिल्ट की गहरायों से मुबारागबात देता हूँ और आने वाले दिरों में और उनका चैनल के लिए दौआ गहूँ और अच्छे पैमाने में हो अब स्टेड का है इंशाल्ला आने वाले दिनों में नैशनल जैनल बने और मैं वस्म भाई की सहत के लिए भी दुआ करता हूं अल्ला उनके सहत दे उनके भाई को इनको उनके तमाम दरवाला को सुगुन दे और बुरी बलाय उसे बचाये आज 13 अगस्ट जनाब वस्म शेख साब जो गुलबर अफिस पर वसीम साहब का बड़े मनाया गया जिसमें छोटे-छोटे बच्चों को केक खिला कर एक खुशी का पैगाम दिया गया गया गुलबरगा एडलाइन्स के जो ओनर है जनाब वसीम साहब गुलबरगा शेहर के लिए बाखुबी बहुत सारे कामों को अंजाम दिये तो उनके जनम दिन पर जनाब साजित कर्यानी साहब के ऑफिस पर बुलबा कर उनको मुबारग बात दी गई